नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Purnia Lok Sabha क्षेत्र के अंदर आने वाली रुपौली विधानसभा सीट पर उपचुनाव होना है और उपचुनावों के तहत RJD की तरफ से Bima Bharti को एक बार फिर से भरोसे के लायक लालू प्रसाद यादव ने समझा है। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने एक बार फिर से पूर्णिया के बाद Bima Bharti को रुपौली उपचुनाव पर उतार दिया है, क्योंकि रुपौली विधानसभा सीट पर Bima Bharti ने पहले भी जीत दर्ज की है, लेकिन जनता दल यूनाइटेड के तहत जेडीयू पार्टी के जुड़ाव के साथ। आपको बता दें कि यहाँ पर जो मुद्दा देखा गया है, इस मुद्दे के तहत नीतीश कुमार के साथ गठबंधन या कहें जनता दल यूनाइटेड से इस्तीफा देकर, रुपौली विधानसभा सीट से इस्तीफा देकर सीधे तौर पर RJD के साथ जुड़ जाती हैं Bima Bharti और Bima Bharti को लोकसभा में टिकट भी मिल जाता है, लेकिन हार का सामना करना पड़ता है पप्पू यादव के मुकाबले। पप्पू यादव पूर्णिया लोकसभा सीट से जीत हासिल कर लेते हैं, लेकिन वही पप्पू यादव जो लोकसभा चुनाव के मद्देनजर Bima Bharti के खिलाफ नजर आए थे, वही अब Bima Bharti का समर्थन कर रहे हैं। इतना ही नहीं, वीआईपी अध्यक्ष मुकेश सहनी ने भी Bima Bharti के लिए प्रचार प्रसार किया है। क्या मान लिया जाए कि तेजस्वी यादव और पप्पू यादव के आगे झुक चुके हैं? क्या मान लिया जाए कि Bima Bharti के समर्थन में उतरते हुए मुकेश सहनी और पप्पू यादव की जोड़ी अब उन्हें चुनाव जिता देगी? वो नीतीश कुमार जो ये कहते हुए नजर आए कि तीन बार हमारी पार्टी से विधायक रही है और मांग थी सांसद बनने की, मंत्री बनने की, मांग पूरी नहीं की तो चली गई पार्टी से। अब हार का सामना करना पड़ेगा क्योंकि लोकसभा में तो अपनी जमानत भी नहीं बचा पाई थी। क्या ऐसी स्थिति में अब Bima Bharti के जरिए पूरा विपक्ष मुंह तोड़ जवाब देता हुआ नजर आएगा? क्या लगता है आपको? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।